Hi friend, welcome back to my channel और मैं हूँ Sakhi garden. तो आज मैं मेरे गार्डन में आपको क्या दिखाने वाली हूँ, तो आइए मेरे साथ चलिए मेरे गार्डन में। तो यहाँ देखिए, ये मेरा था एक गमला और इस गमले के अंदर है येलो रोज़ प्लांट। हाँ, तो इसमें बहुत प्यारे फ्लावर आते थे येलो कलर के। तो अभी बीच में एक स्टेम तो इसकी सूख गई थी, दूसरी स्टेम बाकी थी। तो यहाँ मेरे हस्बैंड की जिस दिन छुट्टी हुई उन्होंने इसकी स्टेम काट दी। तो काटने के बाद में मैंने थोड़ा सा इसमें गुड़ाई कर दी थी और थोड़ा खाद वगैरह डाल दी थी, तो वो उन्होंने फेंक दी थी। मैंने क्या किया, जब मेरी छुट्टी हुई तो मैंने अपने सारे स्टेम, यानी दो हमारे पास प्लांट थे, एक पिंक कलर का रोज़ था, एक येलो कलर का था। वैसे और भी हैं बट कटिंग उन्होंने दो की कर दी थी और वो फेंक दी थी। तो मैंने कचड़े से उठा करके और उसके छोटे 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 बना के पीस मैंने एक गमले में तैयार किया अपना और सारी सॉइल मिक्स की, उसमें मैंने एलोवेरा जेल के साथ लगा दिया। तो ये देख लीजिए कितने अच्छे, सिर्फ ये आठ दिन का रिजल्ट है। आठ दिन के अंदर में हमारी जितनी टोटल जो कटिंग लगी हुई थी, अच्छा बीच में मैंने एक हिबिस्कस का भी डाला हुआ है, वाइट कलर का है शायद, तो वो फालतू पड़े हुए थे, मैंने उठा के इसमें डाल दिया। मैंने देखें लगती है नहीं लगती है, क्योंकि एक दिन के बाद मैंने डाली थी। वैसे तो हैंड टू हैंड लगाना चाहिए बट मेरे पास टाइम नहीं था, तो मैंने दूसरे दिन यानी संडे वाले दिन लगाई थी। तो ये हमारी सारी कटिंग एकदम से लग गई है। तो सच बताऊं तो मैं बहुत हैप्पी हूँ कि मैं आपको कैसे बताऊं कि कितना मैं खुश हूँ, बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि ये पहली बार कटिंग जो दो दिन से प्लांट पड़ा हुआ था वो मैंने उठा के लगाया। तो कल मेरा एक प्लांट और ख़राब हो रहा था, देखते ही देखते पान का प्लांट मेरा बहुत अच्छा था और देखते ही देखते एकदम से उसके पत्ते पीले पड़े और सारे झड़ गए। मैं बहुत अचंभे में, मैंने सोचा पता नहीं इसमें क्या हो गया है। तो कल मैंने उस पर आके काम किया, उस पर काम किया तो देखें उसके अंदर बहुत ज़्यादा चींटियाँ थीं। वो चींटियाँ हमारे इस प्लांट में जाने लगीं। मैंने फटाफट हल्दी को लेकर के अपने इस गमले में भी डाला, उसमें भी सब में डाल दिया, यानी चारों तरफ डाल दी, वो चींटियाँ साइड में अपना होके चली गईं। तो इससे क्या है, एक तो ये हमारा गमले का चींटियों से बचाव हो गया, मिट्टी के अंदर नहीं जा पाई, और दूसरा हमारी कटिंग देख रहे हैं, मैं बहुत सच में बहुत खुश हूँ। तो आप ऐसे रोज़ को जो कटिंग करते हैं आप उनको ना फेंकें, आप लोग भी छोटे छोटे स्टेम काट के, और जो नॉड एरिया होता है, नॉड एरिया जो है ना होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नॉड एरिया से ही इसमें फ्रूटिंग होगी। तो देखिए सारे में मैं आप दिखा रही हूँ आपको, सारे में निकल रही हैं, कोई सा भी ऐसा नहीं है इस टाइम जिसमें ना निकल रही हो। तो ठीक है फ्रेंड, अगर आपको Sakhi garden की गार्डनिंग पसंद आती है तो Sakhi garden चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करें और मेरे साथ रहने के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग और अपना ढेर सारा ख्याल रखें। फिर मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो के साथ।